बहुत से लोग यह सवाल पूछते हैं कि मैं कैसे जानूं कि मुझे कौन सा आत्मिक वरदान मिला है। अगर आप अब तक नहीं जानते हो कि आपको क्या-क्या आत्मिक वरदान मिला है तो यह वीडियो आपके लिए ही है।
आपने प्रभु यीशु को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहण किया होगा। ग्रहण करते ही आपको जो पूंजी दी गई है वो पूंजी क्या है, इसका आपको कुछ अनुमान है क्या? जितने दिन हम अज्ञानी रहेंगे उतना ही अधिक पूंजी का दुर्विनियोग होता रहेगा, क्योंकि प्रभु की नज़र में और प्रभु की वाणी के अनुसार जिसने पूंजी का उपयोग नहीं किया वो पूंजी का दुर्विनियोग कर रहा है या उसका गलत उपयोग कर रहा है। आपने अपने आत्मिक वरदान को पहचाना है क्या? आप पूछेंगे, ब्रदर आत्मिक वरदानों को कैसे पहचान सकते हैं?
दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और ये दिखाया गया बेल आइकन को जरूर क्लिक करें। दोस्तों, बाइबल हमें बताता है परमेश्वर ने हमें मसीह यीशु में उन भले कामों के लिए सृजा है जिन्हें परमेश्वर ने पहले से हमारे करने के लिए तैयार किया है। तो क्या करना चाहिए? लिखा है, अपने आप को परमेश्वर के हाथ में समर्पित करो, तुम्हारा चाल चलन भी बदलता जाए, जिससे तुम परमेश्वर की इच्छा अनुभव से मालूम करते रहो। आत्मिक वरदानों को जानने के लिए यह करें। आत्मिक वरदान को जानने की इच्छा रखें, बाइबल पढ़े, स्थानीय कलीसिया से जुड़े और एक्टिव मेंबर बने। कलीसिया की सेवकाई से संबंधित जो भी काम आपको मिले उसे करने की कोशिश करें। फिर कलीसिया के पास्टर और प्रभु में बड़े लोगों से फीडबैक ले कि आप कलीसिया के किस कार्य को ज़्यादा अच्छा से कर पाते हैं। प्रार्थना पूर्वक अपने सारे एक्टिविटी को जांचें। आपका हृदय किस कार्य को करने के लिए अधिक इच्छा रखता है? ऐसा कौन सा कार्य है जिसे आप करने के लिए बढ़ चढ़कर दिल से करते हैं, जिसे करने के लिए आपके मन में बोझ है?
साफ बात है, जब एक व्यक्ति परमेश्वर के वचन का अध्ययन करता है, जब मंडली में जो भी उसको आत्मिक अवसर मिलते हैं उन सब अवसरों का उपयोग करता है, तो प्रभु उसके ऊपर अपनी इच्छा प्रकट करते हैं। और जैसे जैसे प्रभु अपनी इच्छा प्रकट करते हैं उसके साथ साथ वो अपने आत्मिक वरदान को भी पहचानने लगता है। यह है आत्मिक वरदानों को पहचानने का तरीका, उसका कोई शॉर्टकट नहीं है। देखिए, प्रभु उसी व्यक्ति को रोशनी देते हैं, उसी व्यक्ति को रास्ता दिखाते हैं जो रास्ता पाने के लिए तैयार है। और रास्ता पाने के लिए जो तैयार है उसके सामने जो भी आत्मिक अवसर आते हैं वो उन अवसरों का भरपूर उपयोग करता है। तो आज से आपके आत्मिक जीवन में आपको प्रभु ने जो अवसर दिए हैं उन अवसरों का उपयोग कीजिए और जल्दी ही आपको पता चल जाएगी कि आपका आत्मिक वरदान क्या है।
दोस्तों, आपको क्या-क्या आत्मिक वरदान मिला है, प्लीज़ कमेंट करके बताएं।